देखिए Sleep mode पे चला गया। अब मैं पावर की दबाऊंगा, ये देखिए, ये देखिए मैं पावर की दबा रहा हूँ, कई बार, कई दफ़ा मैं पावर की दबा रहा हूँ पर ये ऑन नहीं हो रहा है। और अगर आप डीसी मशीन की रीडिंग देखेंगे तो देखिए मेरा फ़ोन ऑन है, दिख रहा है आपको, पर देखिए, और कई दफ़ा इसको दबाने पर भी। अब आप नोटिस कीजिए, अब ये Sleep mode पे जाएगा, ये देखिए, देखिए चला गया। अब मैं एक बार बटन दबाऊंगा बस, ये देखिए आ गया, ये देखिए बंद हो गया। और आप देखिए अभी भी आपका करंट चल रहा है, ये देखिए, पर वो बिल्कुल जीरो पर आ चुका है, मतलब जो एम्पियर है वो बहुत कम हो गया है क्योंकि ये Sleep मोड पे सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, बहुत बड़ी गलती कर रहे हो।
जो देख रहे हो वो
मैं पहले ही बोल रहा हूँ, ये एक फ्री कंटेंट चैनल है, मोनेटाइजेशन भी बंद किया हुआ है। एक एक तरह से समझ लो मैंने मोनेटाइज नहीं किया अपने किसी भी वीडियो को। आप देख लो मेरे सारे मोनेटाइजेशन बंद हैं। और ये क्यों, क्या कि आपको वीडियो लेट ना मिले, जल्दी मिल जाए। सो अगर आप आ, गलती कर रहे हो और आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो तो आप क्या, आप फिर बहुत सारी चीज़ों को छोड़ दोगे। क्योंकि मैंने ना हिंदुस्तान में एक, मैं वो टीचर हूँ जो आपको वो कंटेंट दे रहा है जो लोग अपने इंस्टीट्यूट में नहीं दे पा रहे, बात समझो। तो इसलिए सब्सक्राइब कर लो, फ्री है, कोई दिक्कत नहीं।
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
सो हाँ my YouTube family, कैसे आप सभी लोग। यार एक बहुत बढ़िया वीडियो मैं आपके लिए आज लेकर आया हूँ और ये भी प्रैक्टिकल है दोस्तों। ये वीडियो है ना दो पार्ट में आएगा। आपको, आप मुझे कमेंट करके बताओ आपको दूसरा पार्ट चाहिए कि नहीं चाहिए। दोस्तों ये एक फ़ोन है जो Sleep mode पे आ रहा है, आप नोटिस करो यहाँ पे लिखा हुआ है, यहाँ पे देखो Sleep mode, ठीक है। जे सेवन का मॉडल है और पुराना मॉडल है बट Sleep mode लिखा हुआ है। सो आप मुझे बताओ कि इसमें बैटरी भी नहीं है तो मुझे कुछ इस तरीके से अभी, और मेरे पास बूट केबल भी नहीं है और मेरी क्लास में रखी हुई है। सो आप मुझे बताइए कि आपको इस पर प्रॉपर एक डेडिकेट थ्योरी वीडियो चाहिए कि नहीं चाहिए। अभी तो मैं प्रैक्टिकल है जैसे तैसे इसको बनाकर मैं आपको दिखा देता हूँ, पर आपको अगर थ्योरी वीडियो चाहिए कि आप ये समझना चाहते हैं कि भाई ये कैसे होता है एक्चुअल में और बहुत अच्छे डीप लेवल पे समझना चाहते हैं और आप जानना चाहते हैं कि भाई Asia Telecom आने से पहले हम देख तो लें Asia Telecom में क्या है, क्या नॉलेज है, तो आप मुझे कमेंट करके बताओ कि सर मुझे थ्योरी वीडियो चाहिए, तो मैं अगला नेक्स्ट वीडियो इसका थ्योरी का डाल दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आइए इसको ऑन करके दिखाता हूँ। तो नोटिस कर लो ये फ़ोन, ये देखिए हम इसको ऑन करेंगे, देखिए तो पावर की दबाया, देखिए फ़ोन ऑन हो गया है,
अच्छा लगा आपको?
फ़ोन ऑन हो चुका है हमारा, ठीक है। अब ऑन होने के बाद ये एक स्लीप मोड में जाता है, तो उसके बाद में फिर पावर की दबाने पर ये काम नहीं करता दोस्तों, ध्यान दीजिएगा, नोटिस कीजिएगा। ऑन होने के बाद ये स्लीप मोड पे जाने के बाद ये देखिए ये ऑन हो गया। अब इसको स्लीप मोड पे जाने देते हैं, देखिए स्लीप मोड पे चला गया। अब मैं पावर की दबाऊंगा, ये देखिए, ये देखिए मैं पावर की दबा रहा हूँ, कई बार, कई दफ़ा मैं पावर की दबा रहा हूँ, पर ये ऑन नहीं हो रहा है। और अगर आप डी सी मशीन की रीडिंग देखेंगे तो देखिए मेरा फ़ोन ऑन है, दिख रहा है आपको, पर देखिए, और कई दफ़ा इसको दबाने पर भी ये देखिए डिस्प्ले इसका आता नहीं है। ये देखिए इसको जितनी दफ़ा दबा दें डिस्प्ले इसका आता नहीं है, ठीक है। तो आइए चलिए देखते हैं कि इशू किधर है और हमें कहाँ काम करना चाहिए इस टाइम पे। चलो तो आइए देखते हैं कि इशू किधर है और हमें किधर काम करना चाहिए। दोस्तों सबसे पहले इस मॉडल की बात करते हैं, और इसको बनाना कठिन मतलब इजी भी नहीं है और कठिन भी नहीं है। अगर आपको नॉलेज है तो आप बहुत इजीली बना लेंगे, पर अगर आपको नॉलेज नहीं है तो बहुत कठिन है, फिर बनेगा ही नहीं। और आप देखो <coughs> यूट्यूब से देखकर ये मॉडल आया होगा मेरे पास। पहले मैं आपको दिखा देता हूँ, जो बिगनर्स हैं उनको मैं बताना चाहता हूँ कि अगर आपके पास Samsung के मॉडल आते हैं तो Samsung में खास बात है कि उनके पीसीबी में ना उनका मॉडल लिखा होता है, तो हमेशा उनके पीसीबी में आप कहीं पे भी आप ढूंढे तो उनका रियल मॉडल है वो दिख जाएगा। Xiaomi में ये पता करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, बट एक्सपीरियंस हो जाता है उसमें भी पता करना, ठीक है। अब मैं बात करूं, आप देखो कि यहाँ पर बिल्कुल भी काम नहीं हुआ है। जहाँ जहाँ काम नहीं हुआ है वहाँ वहाँ मैं आपको दिखा देता हूँ। आप नोटिस करो इस जगह पे भी बिल्कुल काम नहीं हुआ है, ठीक है। और नीचे अगर मैं बात करूँगा तो यहाँ पे देखिए बहुत ज़्यादा काम हुआ है और पूरा यहाँ पे वाटर डैमेज मोबाइल था ये I think, और ये सड़ा हुआ मोबाइल था। बट यहाँ पे देखिए कुछ जंपर वम्पर भी लगा हुआ है और यहाँ पर है ना टिप्स विप्स ये सब कुछ निकले हुए हैं। ये देखिए पूरी तरीके से काम यहाँ पर फैला दिया है। मतलब मैं ये कहूँ कि सिंपल सी अगर आईसी वाईसी का उठाना हो तो आईसी लगाएंगे किसमें, क्योंकि टिप्स ही नहीं है। हुँ?
तो ये कौन सी आईसी है चलिए बताते हैं इसको पहले, और कनेक्टर भी देख लेते हैं, ठीक है, और पीछे भी देख लेते हैं। सो नोटिस कीजिए, ठीक। तो Samsung के फ़ोनों में ना एक सेंसर होता है जिसको हॉल सेंसर बोलते हैं, और जनरली वो आपके यहाँ पर नीचे लगा होता है। आइए मैं चलिए हॉल सेंसर को आपको दिखाता हूँ। तो नोटिस कीजिएगा, देखिए देखिए मैंने ये यहाँ रख दिया है और ये मेरा नीचे आपको दिखाई दे रहा होगा। पहले मैं आपको इसमें यहाँ पे थोड़ा बता देता हूँ, मैं थ्योरी वीडियो आपको डाल दूंगा बहुत अच्छे से और बेटर तरीके से इसमें यहाँ पे समझा दूंगा, ठीक है। तो आइए सबसे पहले यहाँ पर थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं। देखिए पहले तो ना आपको आपका मॉडल नंबर ढूंढ लेना है। जैसे ये है जे सेवन जे सीरीज़, तो मैं जे सीरीज़ में जाऊंगा <clears throat> और सेवन डबल जीरो एफ को क्लिक करूंगा। ये अब दोस्तों आपको क्या करना है, अब आपको आपकी हॉल सेंसर आईसी को ढूंढना है। अब कैसे ढूंढना है, इसका बहुत अच्छा शॉर्ट ट्रिक है जो मैं आपको इस वीडियो में, जो आप क्लास में आओगे तो मैं आपको दे दूंगा। बहुत शॉर्ट ट्रिक है, मतलब आप किसी भी स्कीमेटिक में बहुत आसानी से वो आईसी को फाइंड आउट करेंगे। फिलहाल मैं बता देता हूँ, वो हॉल सेंसर यहाँ लगा हुआ है, ये देखिए ये देखिए ये देखिए हॉल आईसी, ये सेंसर है चार लेग का, एक एल डी ओ की जैसे दिखता है, जैसे एक एल डी ओ होता है ना वैसा दिखता है। अब इसमें क्या सीन है, एक पे वी डी डी है, वी डी डी मतलब इनपुट, एक पे आउट है मतलब आउटपुट, एक वी एस एस मतलब टेक्निकली इसको ग्राउंड बोला जाता है, कॉइल के थ्रू, एक ब्लैक कॉइल के थ्रू ग्राउंड है, और एक सिरा एन सी है। सो, यहाँ पर वन पॉइंट एट वोल्टेज का एक आता है supply, V R E G one point eight. Generally ये वोल्टेज आपके एल फाइव वाले वोल्टेज होते हैं, मतलब वो वोल्टेज जो आपके ई एम सी के अंदर भी जाते हैं ना, वही वोल्टेज, ये वोल्टेज जनरली चार्जर लगाने पर भी आपको मिल जाते हैं। तो जैसे ही यहाँ पर वन पॉइंट एट वोल्टेज आता है, ये आउट पर चला जाता है, ये आईसी उसको स्विचिंग करके आउट पर डालता है। <clears throat> अब ये आईसी कैसे काम करता है, ये यहाँ पे टी पी मतलब यहाँ पर लिखा हुआ है, आप देखिए फ्लिप कवर। जैसे ही यहाँ पर कवर आएगा इस आईसी के पास, वैसे ही चार नंबर इस वोल्टेज को यहाँ पे भेजना बंद कर देगा, ठीक है। मैं मैंने क्या बोला, Practically इसको सम, थ्योरिकली इसको समझाऊंगा। तो अभी क्या है कि ये आईसी मैग्नेट सेंसर है, एक तरह से मैग्नेटिक सेंसर है, और आपके फ्लिप कवर पर एक मैग्नेट लगा होता है। तो जैसे ही मैग्नेट इस पर आएगा तो ये आईसी क्या करेगा, आउटपुट मतलब यहाँ पर वोल्टेज जीरो कर देगा, यहाँ का वन पॉइंट एट को जीरो कर देगा। अब अगर यहाँ पे वन पॉइंट एट रहा तो आप ये समझिए कि आपका डिस्प्ले सही रहेगा। अगर यहाँ पे जीरो नहीं रहा, अगर यहाँ पे जीरो आ गया तो आपका डिस्प्ले ब्लैंक हो जाएगा। और ये सीधा सीधा आपके सीपीयू के अंदर जाता है। नोटिस करो कि आपका जाइनॉक्स लगा होगा I think यहाँ पर, ठीक है। और ये आपका सी पी यू लगा हुआ है, तो ये सीधा सीधा आपके सी पी यू के अंदर जाता है। ये देखिए सी पी यू के अंदर जा, जा रहा है ए ई अठारह में पैड नंबर। बहुत मुश्किल होता है अगर ये पैड वैड निकल जाए तो। तो आप देखो कि यहाँ पर ना पैड ही निकले हुए हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर ये इसका आ, बहुत सारे यूट्यूब में मैंने वीडियो देखे हैं, बहुत सारे अच्छे अच्छे व्यू वाले, टेक्निकल व्यू वाले टीचरों के मैंने वीडियो देखे हैं और बहुत ही गलत तरीके से वीडियो बनाते हैं और कोई भी सेंस नहीं है वीडियो बनाने का, और नॉलेज तो बिल्कुल भी नहीं है। तो आ, इस आई इस आईसी पे अगर मैं बात करूंगा तो नोज़ कट पॉइंट पे तो उनको नोज़ कट पॉइंट का नंबर ही बता पाना उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। तो वो क्या आपको ट्रेन, मतलब चलो ठीक है, पर लोगों को सस्ता काम और जंपर वाला काम ही पसंद है। लोगों को रियलिटी नॉलेज की क्या है वो नहीं है। अभी ले दे के उन्हीं के किसी इंस्टीट्यूट के बहुत बड़े एक मैसेज मेरे किसी वीडियो के नीचे आया हुआ है, बट मैं यहाँ पर पॉजिटिव बात करने के लिए आया हूँ, मैं ये सब बातें करने के लिए नहीं आया। पर मैं कहना चाहता हूँ कि आप वीडियो में हर हर वीडियो को अप्रिशिएट करते हो। आप कुछ भी वीडियो देख रहे हो और आप वीडियो को देखकर ये नहीं समझते हो कि वो वीडियो एक्चुअल में उसमें क्या सही दिखाया जा रहा है या नहीं दिखाया जा रहा है या फिर Practically. हाँ, तो जितने भी आप हमारे वीडियो देखोगे, आप वीडियो को देखोगे और आप जानोगे कि इस वीडियो में आपको थ्योरी प्लस Practically, जैसे अब हमने स्टूडेंट को भी देते हैं। दोस्तों इंडिया में ऐसे बहुत इंस्टीट्यूट, ऐसे कम इंस्टीट्यूट होते होते हैं, या मुझे पता नहीं है कि नहीं है, कि जो आपको अगर छः घंटे की थ्योरी दे रहे हैं तो छः घंटे का बराबर प्रैक्टिकल दे रहे हैं। क्योंकि ज़्यादातर इंस्टीट्यूट अभी क्या हो रहा है कि एक ऐसे प्लेटफॉर्म पे काम कर रहा है कि जो बस आपको सामने बिठाकर आपके दो चार मोबाइल चालू करके आपसे ताली बजवा देगा। तो ऐसे प्लेटफॉर्म पे काम कर रहा है जो आपके सामने आपको बिठाकर आपके मोबाइल तो चालू कर देगा, बट आपसे चालू नहीं कर, करवा पाएगा। आप समझ रहे हो? क्योंकि प्रैक्टिकली आप ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में ट्रेनिंग लेने जाते हैं, जहाँ पे आप सीखने जाते हैं, और आप सीखें, आप क्या सीखेंगे? आप जो चीज़ आप देखो कि हाँ एक आध दो फॉल्ट की अगर मैं बात करूंगा कि यहाँ से बनता है वहाँ से बनता है, वो चीज़ होना भी बहुत ज़रूरी है। बट अगर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में ट्रेनिंग होना चाहिए और पर्टिकुलरली थ्योरी, और उसी पे स्टूडेंट को प्रैक्टिकल करवाओ, ट्रेसिंग करवाओ। क्योंकि अगर स्टूडेंट उनका पैड वाइज तक ट्रेसिंग नहीं करता है, उसका पूरा डायग्राम बनाता है और अपने फ़ोन में जो अपने भी फ़ोन लाते हैं उसमें भी ट्रेसिंग करता है, तो वो ऐसे कैस किसी भी टाइप के फॉल्ट को बनाने में बहुत ही उसको आसान जाएगा। मतलब अगर मैं उसको ऑडियो की सप्लाई बता रहा हूँ तो पहले उसको डायग्राम बनवाऊँ और उसके बाद उसको डायग्राम के बाद में उसको एक एक लाइन बताऊं, खुद उसके सामने ट्रेस करूं, उसके बाद फिर मैं उसके फ़ोन में बोलूं कि भाई तू अब आईसी निकाल और उसको ट्रेस कर शुरू से एंड तक। एंड इसी को कहते हैं एंडलेस। कहाँ जहाँ फ्रिक्वेंसी यूज़ होनी है वहाँ फ्रिक्वेंसी यूज़ हो, जहाँ पर जी आर, जहाँ वोल्टेज, जहाँ ग्राउंड और जहाँ जो जो चीज़ें यूज़ होनी है वो सारी चीज़ें उनको बताएं।
तो सर ऐसा कोई भी फॉल्ट नहीं है जो स्टूडेंट बना नहीं पाएगा। और तो मुझे लगता है कि ये चीज़ थोड़ी कम मिसिंग है हमारे में। हमारे यहाँ क्या है, हमारे यहाँ अलग ही लेवल है, थोड़ा टीचरों को भोकाली भोकाल बताने का है कि भाई देखो हम तो इतना चालू कर रहे हैं, आप तो दुकान बना लिया उन्होंने, बस वो मोबाइल चालू करने की फैक्ट्री है। एक इंस्टीट्यूट एक इंस्टीट्यूट नहीं है, एक मोबाइल चालू करने की फैक्ट्री है। आप एक उससे अच्छा दुकान में चले जाओ, आप अपने सारे फ़ोन चालू करवा लो और उसके बाद फिर किसी इंस्टीट्यूट में जाओ कि सर मुझे अब सिखा दो, अब मेरे फ़ोन चालू हो गया मुझे सिखा दो। क्योंकि अगर आपके फ़ोन, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके फ़ोन आप आए, पहली बात तो आप देखिए, मैं थोड़ा सा वीडियो बोलूँगा, मैं थोड़ा वीडियो लंबा कर रहा हूँ, I am sorry, आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप आना चाह रहे हैं किसी इंस्टीट्यूट में और आप ये सोच रहे हैं कि सर मुझसे सारे फ़ोन बनवा दो, तो आप पहले अपने आप को नाप लो कि आप पहले कितना नॉलेज रख रहे हो। क्योंकि अगर ये इतना ही आसान चीज़ है कि एक घंटे में सीखी और एक घंटे बाद ही आपने फ़ोन बना दिया, तो ये बहुत ईजी हो जाता है। और ऐसा ये ईजी होता तो आप ना इतनी फ़ीस देते, ना आप इतना चार्ज करते, ना मोबाइल रिपेयरिंग में इतना बिजनेस होता, ना लोग इतने सब महंगे टूल इक्विपमेंट परचेस करते। आप नोटिस करो कि ये चीज़ इतनी ईजी नहीं है। लाइनों की जानकारी पूरी तरीके से नहीं मिलती है, लाइनों का बहुत सारा नॉलेज नहीं मिल पाता है। और अगर मान लो कोई इंस्टीट्यूट ये बोलता है कि चलो बैकअप में, तो बैकअप में आपको चार्ज दे देते हैं या बैकअप क्लासेस ही नहीं देते हैं, खोलते ही नहीं है भाई, बैक, बैकअप क्लासेस का पता ही नहीं है। आप Asia Telecom को देखोगे तो हर महीने आपको दो दिन दो तारीख को बैकअप फिक्स है हमारा। कोई भी स्टूडेंट, हम तो हम तो सोचते हैं कि स्टूडेंट हमें कॉल क्यों नहीं कर रहा, आइए भैया बैकअप में आइए। और बैकअप में भी हम उसका सिर्फ एक दिन लेते हैं, दो दिन लेते हैं और मैक्सिमम तीन दिन, जिसमें वो अपना पूरा अपना को संतुष्ट करके जा सकता है, वो फिर से आ सकता है, अपने फ़ोन ला सकता है, उसी के फ़ोन हम उसी, हमारा तो सर मेन कंसेप्ट है स्टूडेंट का फ़ोन स्टूडेंट से बनवाने की कोशिश करना। बट हमारा पहली शर्त ये है कि पहली बार आप सीख के जाइए और उस पर काम कीजिए। दोस्तों Practically तरीका बिल्कुल यही है, सबने यही किया है, पहले सीखा है, उस पर काम किया है, उसके बाद बनाया है। सीधे देखो कि किसी फ़ोन के कैपेसिटर निकालने से आपका फ़ोन चालू हो जाता है और आपको लगता है कि आप मोबाइल ट्रेनिंग रिपेयरिंग बहुत अच्छा सीख गए हो, तो <laughs> कहना चाहूँ कहना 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 चाहूँगा कि वो रियली एक स्कैम है। क्योंकि एक कैपेसिटर निकल जाने के निकल निकल जाने से या एक शॉर्टिंग रोजिन डालने से आपकी आईसी का आपका अगर लग जाए, अगर वो निकल जाने से आपका फ़ोन चालू हो रहा है, तो मुझे नहीं लगता है आप सीख रहे हो। आप सीख रहे हो कब? जब आप बोले सर मुझे लाइट का एक एक सेकंड मुझे पता है, मैं कोई भी लाइट आईसी बता सकता हूँ, मैं पीसीबी देखने का नजरिया बदल गया है, मैं कोई भी आईसी को उंगली रख के बता सकता हूँ ये आईसी कौन सी है, मैं चार्जिंग आईसी की सप्लाई बता सकता हूँ, मैं इनपुट आउटपुट कमांड सारी लाइनें जो ग्राउंड के साथ है जो ग्राउंड के साथ नहीं है वो लाइन बता सकता हूँ, मैं ग्राफिक्स आईसी की एक एक पिनों को बता सकता हूँ, ट्रेस कर सकता हूँ, किसी भी फ़ोन में ट्रेस कर सकता हूँ बिना स्कीमेटिक के। अगर मेरे पास किसी फ़ोन का स्कीमेटिक नहीं है, वीवो का फ़ोन है, तो मैं उसकी भी वो रिपेयर कर सकता हूँ, उसकी पैड लाइन बना सकता हूँ, उसका डाटा शीट बना सकता हूँ। तो ये है नॉलेज।
मैं एम एम सी में काम कर सकता हूँ, मैं एम एम सी में सिर्फ जनरल पर्पज़ पर मैं काम नहीं कर सकता, मैं पूरा एम एम सी चेंज तक कर सकता हूँ। और उस लेवल तक सीखने में समय लगता है। आप एक महीना जितना सीख कर जाते हैं उसके बाद एक दो महीने ट्राई करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, और उसकी प्रैक्टिस में आप बहुत सारी चीज़ें आपके उभर के आती हैं और वही चीज़ को आप बैकअप में फिर से रीगेन करते हैं और इसी तरीके से सही ज्ञान मिल पाता है। और सच बताएं, ऐसे में जिन्होंने भी लिया है, तीन चार महीने जिन्होंने हमें बेस्ट तरीके से दिए हैं, उनके तो इंस्टीट्यूट खुलवा दिए हमने। हाँ चलिए ठीक है, अब ये मेरी बात लंबी हो गई है, मैंने पहले ही कहा था अगर आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब बात करेंगे यहाँ पर ये एक हॉल सेंसर आईसी यहाँ पे लगी हुई है। मैं इसका नोज कट पॉइंट बताऊंगा। यहाँ पे ये एक है, दो है, तीन है, चार है। और आप नोटिस करो, अब मैं यहाँ पे जी आर पॉइंट लेना चाहता हूँ, ठीक है। तो पहले मैं अपने मल्टीमीटर को ऑन कर लेता हूँ, ठीक है। और मेरा मल्टीमीटर आप देख देख पा रहे होंगे ऊपर, ठीक है। अब आप मेरा मल्टीमीटर देख पा रहे होंगे ऊपर, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है दोस्तों कि बेसिकली अगर इस आईसी की बात करूंगा मैं, तो ये मेरा वी डी डी की लाइन है और यहाँ पर आप देखिए, अगर वी डी डी की लाइन में अगर मैं बात करूँ, एक मिनट दोस्तों, मेरे मल्टीमीटर में थोड़ी सी दिक्कत है, पहले रिजॉल्व कर लेते हैं उसी को। तो चलिए अगर हम बात करते हैं कि यहाँ पर हम देखेंगे, देखो यहाँ पे जी आर मिल रहा है, ये हमारा वी डी डी है। अब ये दूसरा अगर हम बात करेंगे, नोटिस करो दोस्तों, दूसरे के साथ ये कॉइल के थ्रू ये ग्राउंड है। तो फिलहाल तो यहाँ तो आईसी नहीं है दोस्तों। मैं सच बताऊँ, इस आईसी की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर इसको बाईपास कर सकते हो तो मैं इसको बाईपास ही करूँगा, क्योंकि अगर मुझे यहाँ से माइक्रो जंपर लेके करना पड़ेगा। तीसरा आप नोटिस करो यहाँ पर, तो जैसा कि मैंने ये डायग्राम देखा है तो एक वी डी डी है, दूसरा ग्राउंड है, तीसरा एन सी है। एन सी की ज़रूरत पड़ती ही नहीं है हमको यहाँ पर, है ना। और ये मेरा, अब देखो आ, किसी टेक्नीशियन ने इसको बिल्कुल उखाड़ दिया है और इसका जो टेस्ट पॉइंट है उसको भी उखाड़ दिया है, बट अनफॉर्चुनेटली वो समझ नहीं पाया और इस लाइन के साथ भी ये छोटा सा टेस्ट पॉइंट यहाँ गया है, जिसको मैंने हालांकि स्क्रैच किया था, तो मुझे यहाँ पर जी आर मिल गया, जो बहुत बड़ी बात है और इम्पोर्टेंट मेरे लिए, तो काम आसान हो गया, तो मुझे इसका डुअल डेकर निकालना पड़ता।
तो मैं क्या करूंगा दोस्तों कि यहाँ से पहले ही चेक करूंगा यहाँ पे मुझे वन पॉइंट एट वोल्टेज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, क्योंकि अगर यहाँ पे मुझे वन पॉइंट एट वोल्टेज मिल रहा है तो आप हॉल सेंसर को बिल्कुल बाईपास कर सकते हैं, क्योंकि हॉल सेंसर का काम ये होता है कि जब तक उसको वन पॉइंट एट वोल्टेज मिलता रहेगा वो बेसिकली आप ये समझिए कि आ, वो अपनी डिस्प्ले को दिखाता रहेगा। तो जैसे उसका वन पॉइंट एट वोल्टेज हटा तो एक तरह से आईसी एक्टिव हो जाती है और वो समझता है कि कवर लगा हुआ है तो डिस्प्ले को स्लीप मोड पर डाल देता है। सो हम क्या करेंगे कि यहाँ से निकाल के यहाँ पर जंपर मार देंगे, ठीक है। अब देखिए ये ट्रैक भी है ना बिल्कुल निकल रहा है, मतलब इतना खींच दिए है इसको कि पूरा की पूरा ये ट्रैक निकल गया है। खैर, तो सबसे पहले हम इसमें चार्जर लगाएंगे और चेक करेंगे कि यहाँ हमें वन वन पॉइंट वोल्टेज मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। देखिए हम्म तो नोटिस करो मैंने चार्जर यूज़ किया है और यहाँ पे मैं देखूंगा वोल्टेज, तो देखिए यहाँ पे मुझे कोई वोल्टेज नहीं मिल रहा है दोस्तों, बट यहाँ पर मुझे वन पॉइंट एट वोल्टेज मिल रहा है। हम्म तो ये बेसिकली मुझे लग रहा है ये ट्रैक यहीं से यहीं जा रहा है, तो इसी ट्रैक का फ़ायदा उठाते हैं और इसको बनाते हैं। तो देखिए कैसा बनाएंगे। तो एक जंपर लेते हैं और एक जंपर तो एक वी डी डी के उसमें डाल देते हैं। ये देखिए, अब फिलहाल ये जंपर मैं बड़ा ले रहा हूँ, बाद में मैं छोटा करूँगा, पर देख लूँ काम हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अब दूसरे जंपर को इसमें लगाएंगे, ये देखिए। तो फिलहाल मैंने फ़िलहाल ऐसा ही लगा दिया है जंपर, ठीक है। तो दोस्तों मैंने किया क्या, इसको मैं थ्योरिकल में सेकंड वीडियो में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगा। मैंने यहाँ से एक वोल्टेज को डायरेक्ट यहाँ पे दे दिया है, ठीक है, बिना आईसी के। तो चलिए देखते हैं, आइए देखते हैं कि ये जो हमने जंपर मारा है ये हमारा सक्सेस है कि नहीं है। देखिए तो नोटिस करो, तो मुझे क्या है, मेरे पास बूट केबल नहीं है, जैसे कि मैंने बोला कि मेरी क्लास में गुम गई है। तो एक बार मैं थोड़ा सा यहाँ पर प्लस माइनस का जंपर ले लूँ, थोड़ा ऑन भी इसको जुगाड़ से करना पड़ रहा है। देखिए तो सेट आपके सामने है और आप देख सकते हैं यहाँ पर एक जंपर भी निकला हुआ है और ये सेम सेट है स्लीप मोड वाला, ठीक है। तो हम इसको चेक करेंगे। अब हम पावर की दबाएंगे, देखिए अब दोस्तों अब हमारा फ़ोन को नोटिस करना कि हमारा जो स्लीप मोड वाला जो फॉल्ट है वो क्लियर हो जाना चाहिए। अब आप नोटिस कीजिए, अब ये स्लीप मोड पर जाएगा, ये देखिए, देखिए चला गया। अब मैं एक बार बटन दबाऊंगा बस, ये देखिए आ गया, ये देखिए बंद हो गया। और आप देखिए अभी भी आपका करंट चल रहा है, ये देखिए, पर वो बिल्कुल जीरो पर आ चुका है, मतलब जो एम्पियर है वो बहुत कम हो गया है क्योंकि ये स्लीप मोड पे जा चुका है। और ये देखिए आ गया, तो इसका मतलब हमारा जो केस है वो डन हो चुका है। सो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा मुझे बताएगा ज़रूर। इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कि किस तरीके से स्लीप मोड को हम बाईपास कर सकते हैं, और अगर आपको ये अच्छा लगे तो कमेंट करके बताइए कि इसको हम थ्योरी में मैं आपको समझाऊं कि नहीं समझाऊं, ठीक है। और अगर मेरी बातें लंबी लग गई हो तो आ, मुझे बताइए, और सो अगर मेरी बात सही लगे तो मुझे प्लीज़ ये कमेंट करके भी बताइएगा, ठीक है, कि एक इंस्टीट्यूट में सीखना चाहिए कि फ़ोन बनाने के पीछे भागना चाहिए, क्योंकि अगर आपको लगता है कि ये कोर्स इतना ही आसान है कि हम दो मिनट में सीख लेंगे तो दो मिनट में सारे फ़ोन बन जाएंगे, तो ये इतना आसान नहीं है।
और रियलिटी में इसको ब्लैक बिजनेस कहा जाता है इसी चीज़ को। आ, हम सीखने के पीछे नहीं भाग रहे हैं, रियलिटी ये है, हम तो सिर्फ फ़ोन ऑन करने के चक्कर में हैं। सीख जब तक और आप सीखेंगे नहीं आप क्या ही ऑन करेंगे। आप मैं यही सोच रहा हूँ कि जब तक कोई बंदा सीखे ना, लाइनों को सही जानकारी लेना सबसे इम्पोर्टेंट है। अब हर आईसी का अगर आप इन आउट नहीं जानेंगे, हर आईसी का आप ई एन सिग्नल नहीं जानेंगे, हर आईसी का आप कमांड नहीं जानेंगे, या हर आईसी कैसे वर्क करता है, आईसी बेसिकली अपग्रेड क्या होगा, फाइव जी के फ़ोन में क्या आ रहा, तो फिर आप क्या आप अगर अपने चार फ़ोन चालू कर लेंगे, और कैसे चालू कर रहे हैं, Power IC लगा के, है सीपीयू रिवॉल्व करके, तो, तो ये तो डायरेक्ट चले, ये तो डायरेक्ट, ये तो लोग वैसे ही कर रहे हैं जिनको लाइनों का नॉलेज नहीं है। थोड़ा सा दिमाग लगाओ, मेरी बात को दिमाग में लो कि सीपीयू रिवॉल्व करके या एमएमसी रिवॉल्व करके या पावर नहीं लगा के अगर आपका फ़ोन चालू हो रहा है तो इसमें सीखने को कुछ नहीं मिल रहा है। ये आप शेयर करो अपने आ, लोगों पर, वो तो डायरेक्ट यूट्यूब देख के ही चार वीडियो से अपने ही फ़ोन को बना लेते हैं। वो कहाँ रुक रहे हैं, लाइनों की जानकारी। तो लाइनों की जानकारी, बेसिक नॉलेज, ये पूरा अगर सही तरीके से नहीं मिलेगा तो भी गलत है, और गलत नॉलेज मिलेगा तो भी गलत है। ठीक है, चलो ठीक है, thank you very much. सस और भाई मेरे सस, जो देख रहे हो वो सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो, बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। मैं पहले ही बोल रहा हूँ, ये एक फ्री कंटेंट चैनल है, मोनेटाइजेशन भी बंद किया हुआ है। एक एक तरह से समझ लो मैंने मोनेटाइज नहीं किया अपने किसी भी वीडियो को। आप देख लो मेरे सारे मोनेटाइजेशन बंद हैं। और ये क्यों, क्या कि आपको वीडियो लेट ना मिले, जल्दी मिल जाए। तो अगर आप आ, गलती कर रहे हो और आप सब्सक्राइब नहीं कर रहे हो तो आप क्या, आप फिर बहुत सारी चीज़ों को छोड़ दोगे। क्योंकि मैंने ना हिंदुस्तान में एक, मैं वो टीचर हूँ जो आपको वो कंटेंट दे रहा है जो लोग अपने इंस्टीट्यूट में नहीं दे पा रहे, बात समझो। तो इसलिए सब्सक्राइब कर लो, फ्री है, कोई दिक्कत नहीं।